मंदिर को आग लगानी हमने। मैं हिंदू हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ, मैंने वहां पर जाकर भीख मांगनी है क्या अभी?
ये तो मजनू दिख रहा जो स्थिति चल रही कहता चार सौ सीट का अखिलेश और जयंत चौधरी।
योगी जी ने राम मंदिर बना दिया।
अरे यार योगी जी के राम मंदिर ही तो देख रहे थे हम कोरोना में और घरों के देख रहे
रखी है वो बना नहीं है। शिलान्यास क्या होता है? ईंट धर दी और निकाली भाई हो गया काम।
परिवार तक बिछड़ने तक दुख हो यह सब है पता। पर बात यह है किसान जीतता और घने आगे तो जीतता।
मगर अच्छी तरह से नहीं जीता।
नहीं एमएसपी भी मिलेगी सब मिलेगी।
आपको एमएसपी नहीं मिली।
यूँकि अन्ना तो आंदोलन ही लो वो या खत्म। स्थगित करेगा इसमें टाइम दियागा। अगर ये मानेंगे ठीक है ना तो आंदोलन तो नुके नहीं फिर क्या चलते हो जाएँगे।
क्या फिर वापस आओगे क्या?
बिल्कुल एकदम तैयार। किसान हटेगा नहीं।
हाँ जी भैया क्या नाम है?
मेरा नाम वैभव है।
वैभव जी बोलिए कैसा लग रहा है आपको ये आंदोलन समाप्त हो रहा है?
देखिए, परिवार से बिछड़ने का दुख हर एक को है। मैं हरियाणा से, ये यूपी से, कई लोग पंजाब से, एक परिवार वापस आ गया। हम लोग वापस आ चुके हैं, मिल चुके हैं। जो पहले 300 साल पहले हम लोग इकट्ठे रहते थे, आज हम दोबारा इकट्ठे रह चुके हैं, तो इस चीज़ का तो गम है। पर खुशी इस बात की है कि जो काले कानून सरकार ने थोपे थे ज़बरदस्ती किसानों पे, वो वापस हो चुके हैं।
ठीक है ठीक है अभी बात करूँ दोबारा आऊँगा। हाँ भैया आप यूपी से हो ना? अच्छा मैं ये जानूँगा मोदी सरकार ने आपकी सारी बातें मान ली तो क्या मोदी सरकार के साथ जाओगे क्या अभी?
नहीं बिल्कुल भी नहीं भाई। कैसी बात कर रहा? आंदोलन कर
अरे भैया जी अब तो सारी बातें मान ली आप।
मांगे तो हमने अपने टाइम उसमें दम पे मनवाई। ना यू मांग मान रहा था क्या? ईशानु दिखा किसान सब एक हो गए और तेरा सफाया सफाया हो रहा है तो। बीजेपी बिल्कुल खत्म।
तो ये तो तीन सौ साढ़े तीन सौ के वादा कर रहे हैं।
नहीं नहीं कैसी बात है? वे ज़ीरो काट दे और पाँच का काट दे तीन सीट रह जा।
हम्म।
वे तीन ही आऊँगी इनकी। कंगई ले लियो और वे हम भी नहीं कहते एक बार यहीं लेनी कहीं ले लो। किसान नहीं हारता।
अच्छा कल टिकैत साहब वहाँ पर जो गए थे कल मुर्दाबाद के नारे लग गए उनके बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप?
हाँ वे भाई आरएसएस के आदमी है। आरएसएस पहले तो ही अंग्रेज़ों का दलाल रहा ना हम आरएसएस में बिल्कुल विश्वास रखते। हम किसानों में और मजदूरों में या जो देश की रीढ़ की हड्डी है किसान और मजदूर है हम इसमें विश्वास रखें हम और किसी संगठन में विश्वास नहीं रखते।
अच्छा ठीक है भैया मानता हूँ चलो ठीक है तुम्हारी बात। अभी आ, तीन महीने बाद इलेक्शन है उत्तर प्रदेश में तो ये किसान परिवार या किसान लोग किस पार्टी के साथ जाएँगे?
भाई ये जागा जयंत चौधरी के साथ चौधरी चरण सिंह के साथ। वे भी किसान थे और ये भी किसान है किसान सदा किसान के साथ रहेगा।
तो चौधरी जयंत चौधरी और अखिलेश यादव का तो गठबंधन हो गया।
हाँ गठबंधन हो गया 401 सीट पे 402 पे लड़ेंगे और अब की बार आर पार ही होगा।
तो कितनी सीट ले पाएँगे?
ये मनुमान राय के लिए एक दो ही छोड़ दे।
पूर्ण बहुमत।
पूर्ण बहुमत तो है ही एक दो ही सीट मिले ने। ये तो मजनू दिख रहा जो स्थिति चल रही कहता चार सौ सीट का अखिलेश और जयंत चौधरी।
योगी जी ने राम मंदिर बना दिया।
अरे यार योगी जी के राम मंदिर ही तो देख रहे थे हम कोरोना में और घरों के देख रहे थे हम। मंदिरों पर ध्यान दे रहे शिक्षा का ज़ीरो कर दिया इन्होंने नौकरी का ज़ीरो कर दिया।
मेडिकल कहीं नहीं छोड़ा, देखा नहीं बिना ऑक्सीजन को लोग क्यों कर मरे तड़प तड़प। ये तो पूरे देश ने देखे कहाँ गई वो ऑक्सीजन।
अभी मथुरा भी लेके आने वाले हैं वो।
ना कुछ भी नहीं आने का, इनका तो कुछ दिल नहीं उठता है।
किसानों के लिए एक चेहरा है सीएम के लिए जयंत चौधरी। अगर कोई किसानों की बात सुन सके, मान सके, कर सके किसानों के लिए, तो वो खून चौधरी चरण सिंह का है, चौधरी चरण सिंह परिवार है वो किसानों के लिए। जो चौधरी चरण सिंह वर्ल्ड में पहले नंबर के kisan neta है, किसान मसीहा है पहले नंबर के, तो वो खून कहीं ना कहीं असर दिखाओगा। और जयंत चौधरी में ये मान के चलो आप सौ के सौ परसेंट चौधरी चरण सिंह वाले गुण है। और आगे आने वाला भविष्य अगर राजनीति में किसी का है, अगर किसानों का भविष्य है तो वो जयंत चौधरी में है और किसी पार्टी में किसानों का भविष्य नहीं है।
क्या बोलना चाहिए?
देखिए एयरपोर्ट बन लो, कुछ बन लो, ये विकास नहीं है। विकास भाई कितना टैक्स कितना ले रहे पब्लिक से, पब्लिक से लूट के और वो बना रहे, रोड बना रहे, कोई एहसान थोड़े कर रहे। कितना टोल टैक्स बढ़ा दिया और टोल टैक्स पे कितना हो गया, तो ये विकास नहीं है। विकास हो सामाजिक आदमी का, सामाजिक विकास हो, आध्यात्मिक विकास हो, शैक्षणिक विकास हो, ये अगर विकास तो कोई पार्टी कर पावे तो वो विकास है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कोई ज़्यादा विकास नहीं होता देश का।
वो तो अदानी
अगर आप सामाजिक भाईचारा तोड़ मोड़ दोगे तो देश का विकास हो ही नहीं सकता। हम बिल्डिंग खड़ी कर दे और उसमें रहने वाला कोई हो ना, आपस में घर में लड़ाई हो और घर बना रखा हो पत्थर लगा के संगमरमर का शानदार, तो वो घर थोड़ा ही है, वो तो एक मकान है। तो ये इस देश को मकान बनाना चाह रहे, घर नहीं बनाना चाह रहे। घर बने संस्कारों से, वफादारी से, ईमानदारी से, आपसी सहभागिता से, भाईचारे से। नहीं, साढ़े तीन सौ नहीं, पूर्ण बहुमत गठबंधन की सरकार का पूर्ण बहुमत आओगा। जयंत चौधरी इस बार नहीं तो अगली बार बहुत बड़े चेहरे के रूप में उभर के आओगे केंद्र की राजनीति में।
नहीं, इस बार क्यों नहीं? अभी आपने बोला इस बार नहीं,
इस बार मतलब मुख्यमंत्री के लिए तो नहीं है ना चेहरा, मुख्यमंत्री के लिए तो गठबंधन में अखिलेश यादव है, अखिलेश यादव है।
तो मुख्यमंत्री कि, किसे
लेकिन 2024 के इलेक्शन में वो यूपी की राजनीति ना करके केंद्र की राजनीति करे। हमारा अपना मानना है केंद्र की राजनीति में स्थान बनावे और बढ़िया तरीके से, जैसे अजीत सिंह, चौधरी चरण सिंह किसानों की आवाज़ उठाते आए, वे भी उसी तरीके से अपनी आवाज़ को उठावे।
काठ की अंडिया ना एक बार चढ़े गिरे, वह चढ़ ली, ठीक है ना। मंदिर बना दिया, उसके बाहर कटोरा लेके बैठ जा। पढ़ाई बंद है, रैली चालू है, रैली चालू है, पढ़ाई बंद है। रोजगार के नाम पे आप यूपी में जाकर कहीं पूछ लो, किसी जगह पे जाकर पूछ लो, अगर एक रोजगार मिला हो तो नथिंग है, कुछ भी नहीं है।
ये इन्होंने इन्होंने बोला है साढ़े चार लाख नौकरियां दी हैं इन्होंने।
लास्ट से भाई साहब कागज में मैं यहाँ लिख दूं कि मैंने चार लाख आदमियों को सोना बांटा, मान लोगे? लिखने कुछ भी कर लो यार, आपके थोड़ा पैसा है, बोर्ड लगा दो, मैंने न्यू कर दिया, मैंने न्यू कर दिया।
हमने देखा है बोर्ड लगे पड़े हैं।
हाँ सर।
बोर्ड लगाने से कोई विकास थोड़ी होगा जी। एक बात बताओ, मैं यहाँ ईंट धरता चला जाऊं कि इतने हॉस्पिटल बनाऊंगा, ईंट रखी है वो बना नहीं है। शिलान्यास क्या होता है? ईंट धर दी और कह दी भाई हो गया काम। अभी और जो ये जेवर एयरपोर्ट की बात आप कर रहे थे, जब बेचने लग रहे हैं तो किसके लिए बना रहे हैं?
बनाऊंगे, ठा गए तो बेच देंगे, ये तो उनके लिए करा जा रहा है।
ऐसा वही।
अभी तो स्टेट बैंक के साथ मामला फिट कर दिया इनका जी। यहाँ तो पार ना बस आई, देखा साइलो में घाटा हो गया तो क्या करा, स्टेट बैंक के साथ कर दिया उसका जुगाड़। अगर लोन स्टेट बैंक देगा, लोन अडान, वो अडानी देगा और स्टेट बैंक का पैसा होगा, यो बीच में कौन भाई?
मेरे मजदूरों को उनकी पूरी मेहनत का पसीने की कीमत चाहिए। मंदिर को आग लगानी हमने, मैं हिंदू हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ, मैंने वहां पर जाकर भीख मांगनी है क्या? अभी ये बेटा कह रहा था कटोरा लेके बच्चों को भीख के लिए बिठा दे मंदिर के सामने, क्या करें बताइए? क्या मंदिर की जरूरत थी? उस मंदिर की जगह हॉस्पिटल खोला होता, कोई कॉलेज बनाया होता, कोई और अच्छा काम किया होता। को, को, मंदिर बनाकर लोगों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करके वो जो बेचारे मासूम और जिनको नहीं पता है कि धर्म केवल अपने व्यक्तिगत मामला है, ये राजनीति का इशू बिल्कुल नहीं है। राजनीतिक रूप से उसे भुनाने के लिए, हिंदू मुसलमान करने के लिए, रोटी रोजी से ध्यान भटकाने के लिए ये लोग तमाशे करते हैं। गायों को खुले सांड छोड़ दिए। अभी भाई ने कहा रोज गाय एक्सीडेंट कराती है, रोज फसलें बर्बाद करती है। एक तरफ बीफ एक्सपोर्ट में देश नंबर वन पे हो गया बीजेपी के राज में, और दूसरी तरफ कह रहे हैं हम गौरक्षक हैं।